तो जय हिंद दोस्तों, दिस इज़ रविशंकर। आज हम लोग शुरू करते हैं संज्ञा की परिभाषा और प्रकार। तो मैं A-One Shiksha पे आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं और मैं आपको बता दूं कि संज्ञा की परिभाषा और उसके प्रकार हर एक तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही साथ ये CTET के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, कंसेप्ट है। आज हम लोग जो कवर करने वाले हैं वो है संज्ञा किसे कहते हैं, संज्ञा के प्रकार और जातिवाचक संज्ञा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। लिखा है कि संज्ञा की परिभाषा कि जब किसी शब्द से किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी, गुण, भाव आदि का बोध होता है उन्हें संज्ञा कहते हैं। जैसे राम मंदिर, राम, नरेंद्र मोदी, खुशी इत्यादि। यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं कि राम क्या है, एक तरह की व्यक्ति की बात की गई है, व्यक्ति विशेष की बात की गई है। राम मंदिर एक व्यक्ति के साथ साथ यहाँ पे विशेष जगह की बात की गई है। नरेंद्र मोदी एक विशेष व्यक्ति की बात की गई है। खुशी एक प्रकार के इमोशन को, एक प्रकार के क्या भाव को बताया गया है। तो यहाँ पे लिखा है कि जब किसी शब्द से किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी, गुण या भाव आदि का बोध होता है उन्हें संज्ञा कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, संज्ञा के प्रकार अथवा भेद। तो संज्ञा के मुख्यतः पांच भेद होते हैं। पहला जातिवाचक संज्ञा, दूसरा व्यक्तिवाचक संज्ञा, तीसरा भाववाचक संज्ञा, चौथा समूहवाचक संज्ञा और पांचवा द्रव्यवाचक संज्ञा। अब बात करते हैं कि जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जातिवाचक संज्ञा जिन शब्दों से किसी एक ही प्रकार के अनेक वस्तुओं का या लोगों का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे गाय, कपड़ा, घर, लड़का, लड़की, शेरनी। हम कह सकते हैं कि गाय शब्द का इस्तेमाल दुनिया के सभी गायों के लिए किया जा रहा है, यानी कई रंग की गाय होती है और कई प्रकार की होती है, लेकिन उन्हें हम क्या कहते हैं, गाय ही कहते हैं। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हुई है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा को और आसान भाषा में समझने के लिए यहाँ पे हम कह सकते हैं कि इसे कई मुख्य भागों में बांटा गया है। पहला, संबंधी व्यवसाय पद के कार्य नाम के आधार पे, जैसे भाई, बहन, अध्यापक, किसान, वकील, मंत्री, किसान इत्यादि। हम लोग कह सकते हैं कि जैसे भाई, अगर मैंने कहा भाई या मैंने कहा बहन, तो यहाँ पे भाई और बहन यानी भाई हम लोग बहुत तरह के भाई होते हैं, बहुत तरह की हमारी बहन होती हैं। अध्यापक, अध्यापक बहुत तरह के होते हैं, यानी कि कोई पीआरटी का अध्यापक है, कोई टीजीटी का अध्यापक है, कोई पीजीटी का अध्यापक है। किसान, किसान हर तरह के होते हैं, किसान के अलग-अलग जगहों के अलग-अलग किसान होते हैं, अलग-अलग खेती करने वाले किसान होते हैं। वकील, वकील अलग-अलग केस के वकील होते हैं। मंत्री अलग-अलग मिनिस्टर होते हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट के। और साथ ही साथ हम लोग कह सकते हैं कि जातिवाचक संज्ञा में अगर जानवर की बात की जाए, अगर गाय की, हिरन की, घोड़े की, तोता की, मोर की इत्यादि। तो ये सब चीज़ें क्या है? ये हम लोग घोड़े की बात अगर करते हैं तो घोड़ा इस दुनिया में नाम तो घोड़ा है, मगर घोड़े की नस्ल बहुत सारी है, गाय की नस्लें बहुत सी हैं, कोई काली है, कोई सफ़ेद रंग की गाय है, हिरन है, कोई छोटे हिरन है, कोई बड़े हिरन होते हैं, तोता है, हरा रंग का तोता है, कोई गुलाबी रंग का तोता है, कहीं कलर अलग अलग रंगों का तोता होता है, मोर है, अलग अलग प्रकार के मोर है, सफ़ेद हैं, नीले हैं। तो ये मतलब कि हम लोग अलग अलग नस्ल हैं, अलग अलग प्रकार हैं, अलग अलग आकृति है, लेकिन उनको क्या कहा जाता है, उनके नाम से ही बुलाया जाता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि पूरे जाति भर का जब बोध किया जाए किसी नाम से, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। उसी तरह वस्तुओं के नाम के आधार पर जैसे मकान, मकान कई तरह के होते हैं लेकिन उन्हें हम मकान ही कहते हैं। कुर्सी, कुर्सी कई तरह की होती है लेकिन हम उसे क्या कहते हैं, कुर्सी कहते हैं। मेज, पुस्तक, कलम इत्यादि। उसी तरह प्राकृतिक तत्वों के नाम के आधार पर जैसे बिजली, वर्षा, आंधी, तूफान, भूकंप, ज्वालामुखी, यानी ये सब चीज़ें अलग अलग होती हैं, अलग अलग प्रकार की होती हैं, लेकिन इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, इन नामों से पुकारा जाता है। इसलिए यानी कि जब हम बिजली की बात करें तो सारी बिजली जाति की बात की जा रही है, वर्षा की बात की जाए तो जितनी भी वर्षा है उस वर्षा की बात की जा रही है। अगर भूकंप की बात करें तो कितने भी तरह के भूकंप आते हैं, अलग अलग प्रकार के भूकंप होते हैं, अलग अलग रिक्टर स्केल पे होते हैं, तो वो पूरा का पूरा भूकंप की बात की जा रही है। ज्वालामुखी, ज्वालामुखी के कई प्रकार हैं, लेकिन हम बात किसकी कर रहे हैं, ज्वालामुखी की। अब बात करते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा होता क्या है? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा का मतलब होता है कि जब किसी विशेष व्यक्तियों की बात की जाए, जब किसी विशेष व्यक्ति की बात की जाए, जैसे व्यक्तियों के विशेष नाम में हम कह सकते हैं राम, कृष्णा, महात्मा बुद्ध, ईसा मसीह, ये सब क्या है, विशेष व्यक्ति हैं। विशेष फलों के नाम को भी व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे आम, अमरूद, सेब, संतरा, केला, ये सब क्या है, विशेष फल हैं। विशेष ग्रंथ के नाम जैसे रामायण, महाभारत, ये सब क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंदर आते हैं। उसी तरह मुख्य समाचार पत्रों के नाम जैसे हिंदुस्तान, दैनिक जागरण, नवभारत टाइम्स, ये सब क्या है, मुख्य समाचार है। यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा का मतलब किसी विशेष व्यक्ति, किसी विशेष वस्तु, किसी विशेष स्थान या किसी विशेष नदी, किसी विशेष नगर के नाम को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मुख्य नदियों के नाम गंगा, जमुना, कावेरी, सिंधु इत्यादि। विशेष नगरों के नाम लखनऊ, वाराणसी, आगरा, जयपुर इत्यादि। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सबको मेरा जय हिंद। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, धन्यवाद।